नमस्कार News18 के सोचल मीडिया प्लैटफॉर्म पर आपका स्वागत है हम लोग केवल रील बनाने वाले नहीं हैं हम मेहनत करने वाले लोग हैं काम करने वाले लोग हैं आपकी तरह केवल रील बनाकर दिखाने वाले लोग नहीं है समझें चुब बैठो एक दम लोको पाइलर्ट जब अपनी ड्यूटी कंप्लीट करके आते हैं तो वो रनिंग रूम में ऐसा है केवल रील बनाने वाले लोग नहीं हैं हम मेहनत करने वाले लोग हैं काम करने वाले लोग हैं आपकी तरह रील बनाकर दिखाने वाले लोग नहीं हैं देला, बैठो, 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 बहुत हो किया है कुछी पूभर लेता है 2014 से पहले, 2014 से पहले, जो आज लोकोपाईलोट्स के साथ सिंपेती दिखाके, सिंपेती दिखाके, रिल्स बनाने में व्यस्थ है, उन लोगों के समय में 0 था आप मुझे बताओ 508 में से एक भी जीरो का है एक भी AC कैब एक भी कैब AC नहीं थी जी हां सदन में भड़क गए रेल मंत्री आम दोर पर बेहदी शांत नजर आने वाले रेल मंत्री एश्वीनी वैशनाओ लोग सभा में ऐसे भड़के कि देखने वाले बस देखते ही रह गए लेकिन ऐसा हुआ क्या कि वो भड़क गए आईए आपको पूरा मामला समझाते हैं रेल मंत्री रेलवे में किये जा रहे सुधार और लोको पाइलट के बारे में सदन को पूरी तरह से जानकारी दे रहे थे लेकिन इस दौरान सदन में खुब हंगामा चल रहा था लेकिन रेल मंत्री अपनी बात को जारी रखे हुए थे और ऐसी दौरान किसी ने उन्हें रेल मंत्री कहकर ताना मार दिया बस इतना बोलना था कि रेल मंत्री भड़क गए और गुस्से में तम-तमाय रेल मंत्री अश्वीनी वैश्णौव का वो रूप नजर आया जो अब तक शायद किसी ने भी नहीं देखा होगा वैश्णौव जिस समय ये बोल रहे थे उस समय काफी जादा हंगामा होने लगा बार-बार रील मंत्री का जिक्र किये जाने पर वो नाराज हो गया और उन्होंने भड़कते हुए कहा कि बैठो चुब बैठो एक दम चुब कुछ भी बोल देते हैं इसके बाद उन्होंने स्पीकर ओम बिर्ला से कहा कि मानिय अद्यक्ष जी हाउस को ओर्डर में लाईए ये क्या तरीका है कुछ भी बोल देते हैं इस दौरान सदन में हंगामा मस्ता रहा और सत्ता पक्ष के सांसोदों को भी खड़े होकर विपक्षी सांसोदों का विरोध करते हुए देखा गया सदन में हो रहे हो हले के बीच लोगसभाय स्पीकर ने अश्वीनी वैश्णों से कहा है कि माननी मंत्री जी आप किसी भी व्यक्ति का रिस्पॉंस मत करो इसके जवाब में रेल मंत्री ने कहा कि जैसा आपका आदेश इसके बाद वो अपना भाषन पूरा करते चलेगा है और उन्होंने इस दौरान रेलवे में हुई भर्तियों से लेकर और जो सुधार है उनकी जानकारी थी रेलवे ट्रेक की सुरक्षा को लेकर रेल मंत्री एश्वीनी वैश्णों ने कहा कि ट्रेक फैलियर रेलवे के लिए एक बहुत बड़ी समस्या होती थी मोधी सरकार ने ट्रेक फेल पर बड़ा फोकस किया रेल मंत्री एश्वीनी वैश्णों ने बताया कि UPA के समय 32,000 किलोमीटर ट्रेक का नवीनी करण होता था वहीं NDA सरकार में उसकी जगा 43,000 किलोमीटर का नवीनी करण हुआ रेल मंत्री ने अल्टरा सॉनिक फ्लो डेक्शन तकनीक के बारे में विस्तार से जानकारी थी पिछले 10 साल में 52,000 अल्टरा सॉनिक क्रेक्शन किये गए इसके साथ ही उसमें knowledge improve किया गया रेल मंत्री ने कागस के पन्ने के साथ इसे समझाते हुए सदन में बताया कि कैसे ये तकनीक काम करती है उन्होंने compare किया कि पुरानी तकनीक में एक व्यक्ती अल्टरा सॉनिक मशीन लेकर रेलवे ट्रैक पर जाता था इसमें जितना डेटा आता था उससे पूरी accuracy नहीं आ पाती थी इसलिए सरकार ने phase array ultrasonic machine को develop किया है रेल मंत्री ने ये भी बताया कि लगभग हर जोन में इस तकनीक को लागू किया गया है ताकि ट्रैक में कोई भी गड़वड़ी हो तो उसे तुरंट ठीक किया जा सके उन्होंने ये भी कहा कि इसका फायदा भी मिला है 2014 के मुकाबले 2023 तक ट्रैक फैक्चर के मामले में 85% की कम ही आई है इस पेक्चर को बातों को बड़ा जा रहा है दो करों लोगों को जो रेल से सफर करते हैं उनके मन में डर पैदा करने की कोशिश की जा रही है हाला कि इस पूरे वाकाई के बाद भी विपक्ष सरकार और रेल मंत्री पर हमलावर रहा इस मामले को लेकर अब शिवशेना UBT की सांसाद है प्रियंका चत्रुवेदी उन्होंने भी रेल मंत्री परतंस कसा वो भूल गए कि अब विपक्ष काफी मजबूत हो गया है उन्होंने आगे ये भी जोड़ा कि रेल मंत्री जो तेजित हुए हैं उन्हें थोड़ा आदमचनतन करना होगा पिछले जो रेल मंत्री हुए वो गलानी महसूस कर इस्तीफा दे देते थे मोरल हाई ग्राउंड को लेकर करते थे उन्होंने यहाँ पर इन्हे गलानी महसूस नहीं होती लोकेशन पर जाकर शूटिंग होती है फिर उसकी रेल मंत्री है फिर उसका प्रचार करते हैं प्रचार और रील मंत्री से उपर उठकर विरेल मंत्री बने और देश को जवाब दें इन सब के बीच कुछ तस्वीरें देखनी चाहिए जो बाला सौर के बाद चर्चाओं में रही तब सवाल भी उठे कि क्या हादसे के बाद परियाटन हो रहा है और मंत्री जी से पहले गैमरा पहुच रहा है तब ख़बर की शकल में सफाई दी गई कि कभी बाला सौर के कलेक्टर रहे जो अधिकारी है उन्होंने पचास गंटे यहां बिताए लेकिन कई ख़बरिया चैनलियों ने इसे भी इमेज मेनेजमेंट ही बताया अब भले ही मंत्री भड़ा गए लेकिन जबरन शौट टर्म मेमोरी लॉस की बीमार बताई जा रही जनता बहुत जादा कुछ नहीं चाहती है सिर्फ एक साल में हुए पांच हाथ सो में गंटा के चार जाम तारा के दो बाला सौर के 296 बकसर के चार विजय नगरम के चौदा हमरत कों की आत्माएं फिर सुनिए चौदा हमरत कों की आत्माएं जिन्ना मुसाफिरों के लिए मंजिल की गैरेंटी चाहती हैं मौत नहीं बाकी क्या है, रील आती जाती रहेंगी, अंगूठे लगते रहेंगे, लाइक्स मिलते रहेंगे, और सियासत चलती रहेगी, आपका रियक्शन ज़रूर दीजेगा